नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो आज हम एक वैकेंसी की बात करेंगे जिसके लिए कल से आपके आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं 27 मार्च से। उसका नाम है पोस्ट का आपका epfo. epfo की फुल फॉर्म क्या होती है? तो epfo की फुल फॉर्म होती है आपकी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, ये फुल फॉर्म है। इसके अंतर्गत दो आपकी टोटल पोस्ट हैं। कौन कौन सी हैं? एक सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट की पोस्ट है और दूसरी आपकी स्टेनोग्राफर ग्रुप सी की पोस्ट है। कौन ये परीक्षा कराता है? तो एनटीए यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ये परीक्षा कराता है। तो स्टेनोग्राफर के लिए तो आपको पता है शॉर्ट हैंड चाहिए, तो वो जिसका है वही भर सकता है। हम यहाँ पर बेसिकली बात करेंगे सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट जो फॉर्म है इसको लेकर के, एसएसए को लेकर के। ऑनलाइन आपको आवेदन करना होगा। आवेदन करने की जो तारीख है वो 27 मार्च 2023 से 26 अप्रैल 2023 तक रखी गई है। क्या इसमें पे बैंड रहता है? तो लेवल 5 का रहता है, जिसमें 29,200 से लेकर 92,300 तक ये पे मैट्रिक्स रहता है और एडिशनल तो सारी चीजें रहती हैं। फॉर्म कितने का है? तो ध्यान से समझिएगा कि form S C, S T category, PWD category और फीमेल कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन, इन सभी का कोई भी फॉर्म की फीस नहीं है, यानी जीरो रुपए रखी गई है। परंतु बाकी सभी कैटेगरी के लिए 700 रुपए फीस रखा गया है। यहां पर इतने लोग में बचे कौन? तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस की फीस 700 रुपए, बाकी सभी की फीस कोई रुपए नहीं है, शून्य रुपए है। कब से आवेदन कर सकेंगे? तो ये आप 27 अप्रैल 2023 से आवेदन कर सकेंगे, 28 अप्रैल तक। ऑनलाइन माध्यम होगा, वेबसाइट पर विजिट करके। एक चीज यहाँ पर और आप देखेंगे वो रहेगा आपका typing test. Computer typing test जो है वो फेज 2 में होगा। फेज 1 में तो केवल पेपर होगा, उसका भी सिलेबस मैं आपको दिखाऊंगा। तो फेज 2 में आपका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा, जिसमें कंप्यूटर डाटा एंट्री टेस्ट करके लिखा हुआ है, जिसमें इंग्लिश में 35 शब्द पर, पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट की ये टाइपिंग जो स्पीड है मांगी गई है। स्पीड जिनको यानी जिनकी नहीं भी है टाइपिंग उनको भी भरना चाहिए मेरे ख्याल से, क्योंकि अगर आप पेपर निकाल लेते हैं तो आप 1-2 महीना में आसानी से सीख सकते हैं, इतना तो समय मिलता ही है। बाकी ये सभी जगह के अकॉर्डिंग कितनी कितनी पोस्ट खाली हैं, तो जैसे आंध्र प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, इस प्रकार से आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश की मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ, बाकी आप वीडियो को रोक कर देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में टोटल 124 जो है आपकी पोस्ट है, बाकी अलग-अलग जगह भी हैं। कुल मिलाकर के टोटल कितनी पोस्ट है तो 26,074 ये टोटल पोस्ट है। इस 26,074 पोस्ट में अगर आप देखेंगे सबसे पहला जो है S C, S T, O B C, E W S, फिर जनरल, यानी ये आपकी पोस्ट एस सी की है और नीचे ये आपकी 359 एस सी है, 273 एस टी है, यहाँ पर 514 O B S, O B C है और 529 जो है आपका ई डब्ल्यू एस है और फिर सबसे लास्ट में आपका 999 जनरल की पोस्ट है। तो कुल मिलाकर के देख लेते हैं, लास्ट सेकंड लास्ट ईडब्ल्यूएस है, हाँ बिल्कुल। तो कुल मिलाकर के आपकी जो पोस्ट है वो 26 यानी छह सौ चौहत्तर पोस्ट हैं, मतलब ठीक ठाक लेवल की हैं। टाइपिंग का मैं दिखा भी देता हूँ, ये देखेंगे टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश और 30 word per minute in Hindi on computer. क्या आपको क्वालिफिकेशन चाहिए? तो केवल और केवल bachelor degree from a recognise university, normal, कोई भी एक्स्ट्रा इसमें और कोई क्वालिफिकेशन नहीं मांगी गई है। अब बात करते हैं एज लिमिट की, तो 18 से 27 साल जो है वो आपका मांगा गया है। Close application from the age relaxation भी इसमें आपका अलग से लगेगा, यानी कि जो आपका एक तारीख दी गई है 26 अप्रैल 2023 की, वहां तक आपकी 27 साल जो है आपका कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि ये कह रहा है ना जो क्लोजिंग डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की, वहां से आपकी एज 27 साल काउंट होगी। तो आखिरी तारीख फॉर्म की है 26 अप्रैल की, तो वहीं से आपकी ये 27 साल एज काउंट होगी। अब एज रिलैक्सेशन जो है एस सी एस टी को 5 साल मिलेगा, ओबीसी को 3 साल मिलेगा, और अब इसके अलावा जो भी आपके गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं उनके लिए भी अलग से जनरल को अप टू 40, गवर्नमेंट सर्वेंट्स के लिए जनरल जो कैटेगरी है वो 40 साल तक उनकी एज मैक्सिमम है, एस सी एस टी के लिए 45, ओबीसी के लिए 43, एक्स सर्विसमैन के लिए भी इस प्रकार से अलग-अलग छूट है, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी प्रकार पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए भी इस प्रकार से छूट आपको दे रखी है। अब बात करते हैं सिलेबस की, क्या सिलेबस रहेगा? तो फेज वन का जो एग्जामिनेशन का सिलेबस रहेगा ये आपके टोटल जनरल एप्टीट्यूड 30 नंबर क्वेश्चन रहेंगे, टोटल मैक्सिमम मार्क्स जो है 120 रहेगा। जनरल नॉलेज की और जनरल अवेयरनेस की बात करेंगे तो 30 क्वेश्चन और आपका 120 total maximum marks. Quantitative ability की बात करते हैं तो 30 question 120 number, general English with comprehension 50 question 200 number, computer literacy 10 question 40 number, सब चार चार के हिसाब से हैं और टोटल आपका 150 क्वेश्चन रहेंगे और 600 नंबर का पेपर होगा। समय दिया जाएगा 2 घंटा 30 मिनट, ढाई घंटे का, 150 मिनट का। ये आपका पहला जो होगा फेज वन, क्योंकि दूसरा वाला कंप्यूटर बेस्ड है। तो यहाँ पर ईच क्वेश्चन 4 नंबर के होंगे, निगेटिव मार्किंग जो है वो 1/4 की होगी, ये भी यहाँ क्लियर किया गया है, और फाइनल सेक्शन सिलेक्शन मेरिट के बेस पर होगा। और एक चीज ये भी बताया गया है, जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे फेज टू के लिए, उसके लिए जो रेशियो रखा गया है वो एक अनुपात दस का रखा गया है, यानी कि वैकेंसी के 10 गुना के फॉर्म में लिखा है ना, about 10 times the number of vacancy in each category on the basis of their performance in phase 1। बाकी फेज टू की मैंने टाइपिंग ऑलरेडी बता दी, 35 और इंग्लिश, इंग्लिश में और हिंदी में जो है आपका 30 शब्द पर मिनट, ये आपका फेज टू रहेगा कंप्यूटर डाटा स्किल टेस्ट को लेकर। तो मुझे लगता है कि आपको कंप्यूटर के चक्कर में से छोड़ना चाहिए फॉर्म, तैयारी तो आप साइड बाय साइड किसी न किसी एग्जाम की करते ही हैं। बाकी क्वालिफाइंग मार्क्स वगैरह मैंने बता दिया। इसी प्रकार इसमें स्टेनोग्राफर की भी पोस्ट है, जिसमें टोटल आपकी 185 पोस्ट है, और अगर आपको शॉर्ट हैंड आता है तो आप उसमें भी आवेदन कर सकते हैं। बाकी यदि कोई और प्रश्न हो तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी। वीडियो पसंद आया लाइक कीजिएगा और लोग से शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।